हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? Welcome my YouTube channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं रगडा़ पेटिस। तो इसे हम Tikki Chaat भी बोल सकते हैं और मुंबई के लैंग्वेज में इसे रगडा़ पेटिस बोला जाता है। इसे हम नॉर्मली Tikki Chaat भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने आलू को उबाल लिया था और ये मैंने मसाले सारे ऐड कर दिए हैं और उसे मिला लिया है। और ये तवा हमने गरम कर लिया है, उस पर हमने तेल डाल दिया है और तेल को हम गरम होने देते हैं। अब हम आलू को, आलू का बॉल बना के इसे इसी तरीके से थोड़ा सा चपटा कर लेंगे और फिर तवे पे हम रख देंगे। देखिए हमारा तेल भी गर्म हो चुका है, अब हम इस पे रख देते हैं अच्छे से। बहुत ईज़िली सिंपल रेसिपी है, आप ट्राई कर सकते हो घर पे, जल्दी झटपट बन जाती है ये। तो ये देखिए ये ब्राउन हो चुका है हमारा पेटीज़ और अब हम इसे पलट देते हैं। इसी तरीके से हमें पलट लेना है। और देखिए ये, ये फ्राई हो चुकी है। और एक मैंने कढ़ाई ले लिया है, कढ़ाई को गरम कर दिया था, उसमें हम पानी डाल देंगे एक कप के आसपास। और ये मैंने मटर को उबाल लिया था पहले से ही, तो इसमें हम मटर को ऐड कर देंगे और इसे हम चला लेते हैं। और हम इसमें मसाले ऐड करेंगे, धनिया पाउडर, मिर्चा पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक, आधी चम्मच नमक। और इसे हम अच्छे तरीके से मिला लेते हैं और इसे थोड़ा गलने देते हैं, उबाल आने देते हैं ताकि ये अच्छे से पक जाए। बस इसी तरीके से आप आपको पका लेना है। तो लीजिए पक चुका है हमारा रगड़ा और ये हम एक प्लेट में से निकाल लेंगे, गार्निशिंग कर लेंगे। और ऊपर से हमने पेटीज़ को रख दिया है और ये प्याज, धनिया, मिर्चा, हरी मिर्च और ऊपर से अब हम डालेंगे ये चिली फ्लेक्स एंड काली नमक और ये चुरमुरा। चुरमुरे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और ऊपर से हम गार्निशिंग कर देंगे धनिया पत्ती और हरी मिर्च से। और ये मैंने चटनी जो पीसा था उसे भी हम इसमें डाल देंगे। इससे इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो देखिए तैयार है हमारा रगड़ा पैटीज़। रगड़ा पेटिस कैसा है मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके। और आप भी ट्राई करें इस तरीके के डिश। कैसा लगा मेरा डिश ज़रूर बताइएगा। Thank you.